गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम पढ़ने वाले हैं परियोजना नियोजन, project planning. परियोजना नियोजन दो शब्दों से मिलकर बना है, परियोजना तथा नियोजन। सर्वप्रथम इन दोनों शब्दों को हम समझेंगे कि परियोजना में प्रोजेक्ट। परियोजना शब्द अनेक प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है, जैसे प्रबंध विश्वकोश के अनुसार परियोजना एक संगठित इकाई है जो किसी लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए समर्पित है। परियोजना एक निवेश है जो किसी योजना के अनुसार किया जाता है ताकि एक निश्चित समय में निश्चित उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सके तथा जो उस उद्देश्य की प्राप्ति के साथ ही समाप्त हो सके। डेनिस के अनुसार परियोजना एक उपक्रम है, इसमें सामान्यतः नियोजन परिणामों को निर्धारित समय एवं बजट के भीतर प्राप्त करने हेतु प्राप्त करने हेतु प्रारंभ किया जाता है। यहीं लिटिल मिरिलिज कहते हैं कि परियोजना धन निवेश करने की करने की कोई भी स्कीम या किसी स्कीम का कोई भाग है जिसका एक स्व, जिसका एक स्वतंत्र इकाई के रूप में सतर्क आधारों पर विश्लेषण और मूल्यांकन किया जा सकता है। पॉल गैटिस कहते हैं कि परियोजना एक परियोजना एक संगठनात्मक इकाई है जो किसी उद्देश्य, किसी विकास योजना को बजट के भीतर पूर्व निर्धारित निष्पादन मानदंडों के अनुरूप निर्धारित समय के भीतर पूरा करती है। अब इसका निष्कर्ष निकल के सामने आता है कि परियोजना एक विशेष उद्देश्य के लिए कोई विशेष उपक्रम या कार्य है जिसका पूरा करने के लिए समय, बजट, निष्पादन मानदंड पूर्ण निर्धारित होता है तथा जिसका मूल्यांकन भी इन्हीं समय, बजट एवं निष्पादन मापदंड तत्वों के आधार पर होता है। तो परियोजना किसी भी बड़े कार्य या योजना की विशिष्ट चरण को पूरा करने के लिए बनाई गई उपयोजना है। इस योजना में किसी कार्य की विशिष्ट चरण को पूरा करने के लिए की जाने वाली क्रियाएँ, उनके लिए आवश्यक आवश्यक साधनों, कार्यविधियों, नियमों, बजटों आदि का भी सम्मिलित किया जाता है ताकि इसे एक स्वतंत्र योजना के रूप में क्रियान्वित किया जा सके।
अब इसकी जो विशेषता है, ये एक अल्पकालीन उपयोजना है, ये एक अनावर्तित योजना है। तीसरा, इस इस, इसके अपने स्पष्ट उद्देश्य होते हैं। ये एक उपयोगी समयवृत्त योजना है। ये उपयो, उपयोजना होते हुए अपने आप में पूर्ण होती है। ये तथ्यों पर आधारित होती है तथा इसे शत प्रतिशत या यथा समय पूरा किया जा सकता है। इसमें धन और साधनों का निवेश होता है। परियोजना एक संपूर्ण जीवन चक्र होता है जिसके प्रारंभ परियोजना की अवधारणा करने से प्रारंभ होती है और परियोजना क्रियान्वयन के साथ ही अंत होता है। इसका मूल्यांकन के मापदंड के पूर्व निर्धारित होता है। ये तो मैंने आपको बताया कि परियोजना क्या होती है। तो परियोजना एक ऐसा कार्य योजना है जो किसी विशेष आ, काम को पूरा करती है और उस काम को पूरा करने के लिए वो सारे स्टेपों को पूरा करना उसके लिए ज़रूरी होता है। लास्ट में उसके मूल्यांकन और मापदंड का भी निर्धारित करती है। तो परियोजना ये होती है। अब इसका दूसरा पार्ट है नियोजन। नियोजन क्या होता है? नियोजन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा भावी उद्देश्यों तथा उन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए की जाने वाले कार्यों को निर्धारित किया जाता है। इसके अतिरिक्त इसी प्रक्रिया को किया जाने वाले कार्यों के संबंध में महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए उत्तर भी निर्धारित किए जाते हैं, जैसा कि कार्य कब, कहाँ, किस प्रकार, किसने, किनके द्वारा, किन साधनों से, किन नियमों एवं प्रक्रियाओं के अनुसार पूरा किया जाए। नियोजन की कुछ परिभाषा यह है। नियोजन लक्ष्यों को निर्धारित करने तथा उन तक पहुँचने को विधियों और मार्गों को निर्धारित करने की प्रक्रिया है। क्रिटन कहते हैं, नियोजन एक नियोजन एक परिणाम प्राप्त करने हेतु भावी कार्य पथों का निर्धारण करके अनिश्चितताओं का सामना करने की प्रक्रिया है। इसको निष्कर्ष निकलता है कि नियोजन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा उद्देश्यों को निर्धारित किया जा सकता है तथा उन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किए जाने वाले कार्यों, आवश्यकताओं, संसाधनों, नियमों, नीतियों, कार्यविधियों, पद्धतियों, कार्य कार्यक्रमों, व्यूह रचना आदि को भी निर्धारित किया जाता है। दूसरे शब्दों में नियोजन प्रक्रिया में यह निर्धारित किया जाता है कि भविष्य में किन उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु कौन कौन से कार्य किए जाएँगे, वह कार्य किस प्रकार, किन साधनों से, किन के द्वारा, कब तथा किन नियमों, नीतियों, कार्यविधियों, पद्धतियों के अनुसार किए जाएँगे। इतने सारे प्रश्नों का उत्तर देने वाली नियोजन प्रक्रिया को एक बौद्धिक प्रक्रिया के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस प्रक्रिया का संपन्न समय करते समय प्रबंध अपने विवेक, अनुभव, दूरदृष्टि एवं विद्वान तथ्यों का उपयोग करता है। तो मैंने आज आपको बताया कि परियोजना और नियोजन क्या होता है।
अब परियोजना और नियोजन को दोनों को मिला देते हैं तो परियोजना नियोजन से तात्पर्य किसी परियोजना का नियोजन करना है। दूसरे शब्दों में परियोजना नियोजन की वह प्रक्रिया है जिससे किसी परियोजना के उद्देश्यों की निर्धारित किया जाता है। तत्पश्चात उन उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु संसाधनों, वित्तीय अर्थात बजट, मानवीय एवं भौतिक संसाधन आदि, नीतियों, नियम, कार्यविधियों, कार्यक्रमों आदि का निर्धारण किया जाता है तथा उस परियोजना को पूर्व निर्धारित साधनों एवं निष्पादन माप प्रमापों के अनुसार निर्धारित समय पर पूरा किया जा सकता है। अब इसकी विशेषता लक्षण कहते हैं कि एक प्रक्रिया है, परियोजना नियोजन एक प्रक्रिया है जो उद्देश्यों के निर्धारण के साथ प्रारंभ होती है तथा परियोजना के क्रियान्वयन के साथ ही समाप्त हो जाती है। इसका दूसरा उद्देश्य कहता है उद्देश्यों का निर्धारण। परियोजना नियोजन करने के लिए परियोजना के उद्देश्यों का निर्धारण किया जाता है और नियोजन शेष प्रक्रिया उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए समर्पित होती है। तीसरा, निष्पादन मूल्यांकन के मापदंड। परियोजना नियोजन का एक विशेषता यह है कि इसकी निष्पादन का मूल्यांकन के मापदंड पर निर्धारित होता है। इसका चौथा है संसाधन। परियोजना नियोजन करते समय परियोजना की आवश्यक वित्तीय, भौतिक, मानवीय आदि संसाधनों का भी निर्धारित किया जाता है। इन संसाधनों के बिना परियोजना का पूरा नहीं किया जा सकता। इसका पांचवा पॉइंट है संगठन परियोजना। उचित संगठन। परियोजना नियोजन करते समय परियोजना की उपयुक्त संगठन का निर्धारण किया जाता है। ऐसा करते ही सब सभी संसाधनों का उचित उपयोग करते हुए यथा समय उद्देश्यों की पूर्ति की जा सकती है। इसका सिक्स पॉइंट है सूचना तंत्र। परियोजना नियोजन करते समय परियोजना के लिए आवश्यक सूचना तंत्र आवश्यक सूचना तंत्र का भी निर्धारित किया जाता है। इससे परियोजना क्रियान्वयन में प्रत्येक स्तर पर यथा समय जानकारी उपलब्ध होती है। परियोजना पूर्व निर्धारित मापदंडों के अनुसार यथा समय पूरी की जा सकती है। तो उद्यमी परियोजना बनाते हैं। मैंने आज आपको बताया परियोजना नियोजन। परियोजना का अर्थ अलग समझाया, नियोजन का अर्थ अलग समझाया, फिर परियोजना और नियोजन की विशेषता बताई। तो ये परियोजना नियोजन थी। अब उद्यमी परियोजना बनाते हैं या स्थापित या संचालित करते हैं। कुछ उद्यमी परियोजना बनाते हैं और उन स्थापित करते हैं, उन्हें उन्हें बेच देते हैं, किंतु इसमें प्रत्येक स्थित परियोजना नियोजन परम आवश्यक है। तो उद्यमी के लिए जो परियोजना है उसके लिए परियोजना नियोजन का होना बहुत ही ज़रूरी है। तो किस तरह से उद्यमी एक परियोजना नियोजन बनाते हैं वो इस चैप्टर में मैंने आपको बताया है। ये थर्टी नंबर का चैप्टर है उद्यमिता की बुक के अंदर। बच्चों ये ज़रूर रीड करिएगा और इसे बड़े ही ध्यान से पढ़िएगा कि परियोजना क्या होती है, परियोजना और नियोजन क्या होता है, उसके बाद परियोजना नियोजन की विशेषता क्या है। नेक्स्ट जो है चैप्टर, नेक्स्ट जो है मैं आपको अगले लेक्चर के बारे में बताऊंगी परियोजना नियोजन क्या होती है, इसके पहलू क्या होते हैं, इसके परियोजना नियोजन के प्रकार क्या होते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद बच्चों।